तो दोस्तों WPL 2024 का आज नौवां मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर बना मुंबई इंडियंस के बीच खेला गया और इस नौवें मैच में मुंबई इंडियंस ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को हराकर Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया। जहां रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है, तो ये मुंबई इंडियंस Points Table में टॉप पर पहुंच चुकी है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस स्थान पर है और यहां से प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को अब कितने मैच और जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी पांचवें स्थान पर है वो है गुजरात जायंट्स। इस टीम ने अब तक तीन मैच खेले और तीन के तीनों मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल जीरो पॉइंट है। गुजरात जायंट्स का जो नेट रन रेट है माइनस में माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन फाइव, जो कि काफी ज्यादा खराब है। अब इस टीम को पांच मैच और खेलने और आने वाले इन पांच के पांचों मैच में जीतने के साथ साथ अपना नेट रन रेट काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में चौथे स्थान पर है यूपी वॉरियर्स। इस टीम ने अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से जहां दो मैच में इस टीम को हार मिली है तो इस टीम ने दो मैच में जीत दर्ज की है। अब इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है। यूपी वॉरियर्स का जो नेट रन रेट है प्लस में plus zero point two one one है, जो कि थोड़ा बेहतर है। अब इस टीम को चार मैच और खेलें और आने वाले इन चार मैचों में से कम से कम तीन मैच में और जीतना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में जो टीम तीसरे स्थान पर है वो है आज का मैच हारने वाली टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर। इस टीम ने अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में इस टीम ने जीत हासिल किया, जबकि दो मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का जो नेट रन रेट प्लस में थोड़ा बेहतर है। अभी इस टीम को चार मैच और खेले और आने वाले इन चार मैचों में से कम से कम तीन मैच और जीतने होंगे प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में दूसरे स्थान पर है दिल्ली कैपिटल। इस टीम ने अब तक तीन मैच खेले और इन तीन मैचों में से दो मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है, जबकि सिर्फ एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अब इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है। दिल्ली कैपिटल का जो नेट रन रेट है प्लस में सभी टीमों से काफी ज्यादा बेहतरीन है, प्लस one point two seven one इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को पांच मैच और खेलना और इन पांच मैचों में से कम से कम तीन मैच में और जीतना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में पहले स्थान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली टीम मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस ने आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को हरा दिया, जहां इस टीम ने अब तक चार मैच खेला और इन चार मैचों में से तीन मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि सिर्फ एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा। अब इस टीम के पास टोटल छह पॉइंट है, जो कि सभी टीमों से सबसे ज्यादा है और इस टीम का जो नेट रन रेट है थोड़ा बेहतरीन है। अभी आने वाले इस टीम को चार मैच और खेले और इन चार मैचों में से कम से कम दो मैच में और जीतना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। अगर ये टीम आने वाले तीन या फिर चार के चारों मैच में जीत दर्ज कर लेती है तो Points Table में पहले स्थान पर फिनिश करेगी और साथ में फाइनल में भी जगह पक्की कर सकती है। तो दोस्तों ये रहा WPL 2024 का नया Points Table, जो कि नब्बे मैच रॉयल चैलेंजर बेंगलोर बनाम मुंबई इंडियंस के मैच के बाद का है। तो आपको क्या लगता है, क्या मुंबई इंडियंस WPL 2024 के फाइनल में क्वालिफाई कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आप वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.